नमस्कार, मैं वीरेंद्र शर्मा, आप सभी का स्वागत है एस चंद के YouTube channel test preparation में। पिछले तीन दशक से सर्वाधिक लोकप्रिय पुस्तक सरल अंकगणित, जिसको डॉक्टर आर एस अग्रवाल ने लिखा है, इस चैनल पर इस पुस्तक के सभी टॉपिकों पे आपको अलग अलग वीडियो दिए जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एस चंद के YouTube channel test preparation में। आज हम टॉपिक नंबर नौ की शुरुआत करने जा रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक रहेगा घातांक और करने। तो आइए शुरुआत करते हैं आज अपना टॉपिक। और शुरुआत करने से पहले मैं फॉर्मूले फॉर्मूले जो भी हमारे हैं इंपोर्टेंट, उन सभी को मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। x की पावर a Guna x की पावर b बराबर होता है x की पावर a plus B. जो हमारा पहला रूल है वो अच्छी तरीके से याद होना चाहिए कि गुना में जो पावर होती है वो हमेशा जुड़ जाती है। रूल नंबर सेकंड है, डिवाइड जब भी आप करेंगे x की पावर a upon x की पावर b, divide जब भी हम करेंगे तो डिवाइड में जो पावर है वो नेगेटिव हो जाती है, माइनस x की पावर a minus B. अगर हमारा बेस सेम है तो पावर नीचे से जब ऊपर जाती है तो वो घट जाती है। रूल नंबर थ्री है, अगर ब्रैकेट का यूज करते हैं, पावर के बाद तुरंत अगर आपका ब्रैकेट है तो ब्रैकेट का मतलब होता है इनकी गुणा करेंगे, तो x की पावर ये बन जाएगा ए बी। रूल नंबर हमारा जो फोर है, किसी भी बेस की पावर यदि जीरो होती है तो उसका मान हमेशा वन होता है। तो हमें ये चार रूल अच्छे तरीके से याद होने चाहिए और इनका जो यूज है वो पूरे टॉपिक में होगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। इक्यासी की जो पावर है वो थ्री बाई फोर है। सबसे पहला काम हमारा है कि नीचे जो हमारा पावर में संख्या है, जो भी पावर में संख्या होगी उसके अकॉर्डिंग आपको देखना है कि मैथ में ऐसा कोई नंबर है जिसकी चार बार गुना कर करें और इक्यासी आपको प्राप्त हो। इक्यासी चार बार, तो एक नंबर है हमारे पास थ्री की पावर फोर। अगर थ्री की मल्टीप्लाई आप चार बार करेंगे तो इक्यासी बनेगा और थ्री बाई फोर आ चुका है। फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, थ्री की पावर थ्री और थ्री की पावर थ्री हमारा बनता है ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब होता है थ्री की मल्टीप्लाई तीन बार है, तीन गुना तीन गुना तीन, आंसर आएगा option number A. Second, one by sixty four की पावर है माइनस दो बटा तीन। देखिए पावर यदि नेगेटिव होती है तो आपका जो बेस है आप उसको उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद आपका माइनस खत्म हो जाता है। तो हमारा काम है पहले इस बेस को उल्टा करेंगे चौंसठ, और ये नेगेटिव आपका खत्म हो जाएगा। जब आप इसको उल्टा करेंगे तो चौंसठ बटे एक चौंसठ होगा और जो पावर हमारे पास है ये नेगेटिव आपका खत्म हो जाएगा। नीचे तीन है, ये चौंसठ हमारा चार की पावर क्यूब होगा इंटू दो बटा तीन। तीन से देखिए तीन कैंसिल हो जाएगा, चार की गुना दो बार करेंगे, फोर का स्क्वायर हमारा हो जाएगा सोलह, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा ए है। नेक्स्ट, चौंसठ की पावर है माइनस एक बटा छः। अब ये नेगेटिव आपको हटाना है। जब नेगेटिव पावर आपको हटानी है तो जो भी बेस हमारे पास है उसको उल्टा करेंगे। उल्टा करेंगे तो इसके नीचे आप वन मानेंगे तो आप लिख सकते हो एक बटा चौंसठ और पावर इसकी एक बटा छः। सबसे पहले जो पावर में नेगेटिव होता है इस नेगेटिव को आपको खत्म करना है और इसे खत्म करने का जो तरीका होता है वो होता है बेस को आप उल्टा करेंगे तो आपका नेगेटिव खत्म हो जाएगा। वन बाई सिक्स दोनों संख्याओं के ऊपर है तो वन के ऊपर वन बाई सिक्स वन होगा और चौंसठ के ऊपर भी एक बटा छः होगा। नीचे संख्या हमारे पास छः है तो हमें मैथ में ऐसा कोई नंबर ढूंढना है, देखना होता है जिसके आप छह बार गुना करेंगे चौंसठ आपको प्राप्त हो, वो है दो की पावर छः इंटू आ चुका है एक बटा छः, तो आंसर आएगा वन बाई टू, जो कि ऑप्शन नंबर है हमारा डी। नेक्स्ट देखिए अगला जो रूल है बेस। सबसे पहले आपको बेस देखना है। अगर हमारा बेस सेम है तो जब आपका बेस बराबर होता है तो गुना में जो पावर होती है वो हमेशा जुड़ जाती हैं, प्लस होंगे। तीन बटे पावर आप इनको प्लस करेंगे, तीन में तीन प्लस माइनस सिक्स बराबर हो जाएगा तीन बटे पाँच, आगे बचेगा टू एक्स माइनस वन। गुना में देखिए पावर जुड़ जाती है, तीन में आप प्लस करेंगे माइनस छः को बराबर तीन बटे पाँच टू एक्स माइनस वन। तीन में अगर आप माइनस छः करेंगे तो तीन में माइनस छः करेंगे तो आएगा माइनस तीन बराबर आएगा तीन बटे पाँच और दो एक्स माइनस वन। अगर हमारा बेस बराबर है तो आप इसको हटा दें तो टू एक्स माइनस वन बराबर आएगा माइनस तीन। माइनस का वन दूसरी तरफ जाएगा तो ये प्लस में हो जाएगा, माइनस का टू आएगा। माइनस के तीन में अगर आप प्लस वन करेंगे तो माइनस टू आएगा, तो x बराबर आएगा हमारा माइनस वन, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर डी है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। हमारा जो काम होता है क्वेश्चन में बेस को सबसे पहले देखना होता है। अगर आपका बेस बराबर है तो क्वेश्चन को आप डायरेक्ट स्टार्ट करेंगे, अदरवाइज बेस बराबर नहीं है तो बेस बराबर करेंगे। अब ये हमारा बेस है ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री लिखेंगे आप और ये पावर हमेशा प्लस हो जाएंगे, two point eight plus seven point two plus three point six और बराबर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री की पावर क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क की जगह आप एक्स मान सकते हैं।
हमारा जो बेस है वो बराबर है तो पावर ये प्लस हो जाएंगी, बराबर ट्वेंटी थ्री की पावर हो जाएंगी x। अब ये ट्वेंटी थ्री आप इनको प्लस करेंगे, ये बनेगा दस और ये तीन दशमलव छः, तो ये बनेगा आपका तेरह पॉइंट छः बराबर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री की पावर x। अगर हमारा बेस बराबर है तो हमारी जो पावर है वो बराबर हो जाएंगी, x बराबर आएगा तेरह पॉइंट छः, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा ए राइट है। तो हमारा यदि बेस बराबर होता है तो पावर बराबर हो जाएंगी और पावर बराबर होने पर x का मान आपको आसानी से फाइंड हो जाएगा। इस वीडियो को करने के बाद सरल अंकगणित में काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको दिए गए हैं और उन क्वेश्चनों को आप आसानी से कर सकते हैं। सबसे पहले पूरी वीडियो को आप देखेंगे, जितने भी कंसेप्ट है आपको मैं वीडियो में कवर कराता हूं और एक एक क्वेश्चन आपको ध्यान से देखना है। हमारा जो बेस है ट्वेंटी वन है, आप यहाँ पे एक्स मान सकते हैं और ये पावर जुड़ेंगे। अगर x मानेंगे आप क्वेश्चन मार्क की जगह तो बेस आपका सेम है तो पावर आपकी प्लस होंगी, बराबर इक्कीस की पावर है आपका बारह दशमलव चार। हमारा बेस बराबर है, हटा दो, x plus साढ़े छः बराबर आएगा बारह दशमलव चार, तो x बराबर आएगा आपका, इधर आके ये माइनस हो जाएगा साढ़े छः, ये बचेगा आपका नौ और पाँच, पाँच दशमलव नौ हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। देखिए इसमें एक ऑप्शन और है, इनमें से कोई नहीं। तो हमारे सामने क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा फाइव पॉइंट नाइन और फाइव पॉइंट नाइन ऑप्शन में नहीं है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, सबसे पहले आपको बेस देखना है। बेस हमारे सामने थर्टी फोर है, ये दोनों जो पावर है आपकी, इन दोनों को आप प्लस करेंगे तो ये तीन बचेगा। चौंतीस की मल्टीप्लाई आपको तीन बार करनी है। चौंतीस की मल्टीप्लाई अगर तीन बार करेंगे, पहले चौंतीस की चौंतीस से गुना करते हैं, निकलेगा ग्यारह सौ छप्पन। ग्यारह सौ छप्पन को आप फिर चौंतीस से गुना करेंगे, छः चौक चौबीस, बीस और दो बाईस, चवालीस और दो छियालीस, अठारह, सोलह, तैतीस और एक चौंतीस, चार जीरो, छः छः बारह और एक तेरह, चार चार आठ और एक नौ तीन। हमारा जो आंसर आएगा राइट वो आएगा उनतालीस तीन सौ चार, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा ए है। आइए नेक्स्ट, सबसे पहले हमें बेस देखना है। इस क्वेश्चन का जो बेस है वो डिफरेंट है, अलग अलग। तो हमारा जो बेस है सबसे पहले आपको बेस बराबर करना है और यही इसमें आपको सीखना है। ये इसका बेस फोर है, इसका बेस टू और इसका बेस आपका एट है। तो सबसे पहला काम है बेस को बराबर करें। फोर को आप लिख सकते हैं टू का square into two point three, टू की पावर टू पॉइंट थ्री और एट को आप लिख सकते हैं टू की power three into one point seven. हमारा जो बेस है सबसे पहले उस बेस को आप बराबर करें। इस चार को आप लिख सकते हैं दो का square into two point three, two की पावर टू पॉइंट थ्री और आगे भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब इसको आप लिखेंगे टू की पावर फोर पॉइंट सिक्स, गुना में पावर प्लस होती है, इसको प्लस करेंगे two point three, two point three और आगे आप लिखेंगे फाइव पॉइंट वन, इसको प्लस करें तो दो की पावर हो गया हमारा पाँच और दो सात और चार ग्यारह और एक बारह, दो की पावर हो गया बारह, दो की पावर बारह बारह अगर आप गुना करते हैं एक हज़ार चौबीस, तो यह आएगा आपका चालीस छियानवे, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर डी है। तो भाई सबसे पहला काम हमारा होना चाहिए कि जो आपका क्वेश्चन में बेस है उसको बराबर करें, और बेस आपका देखिए चार को दो का स्क्वायर, आप इनकी गुना करेंगे, इसे भी प्लस करेंगे और इसको भी प्लस करेंगे, तीनों संख्याओं को प्लस करेंगे तो दो की पावर बारह बन गया, और दो की बारह बारह आप गुना करते हैं तो आंसर आएगा आपका चालीस छियानवे। नेक्स्ट, सबसे पहले बेस देखना है एट फोर सोलह और दो। हमारा इस टॉपिक में जो बेस होता है सबसे पहले उस बेस को बराबर करना है, क्योंकि बेस बराबर करने के बाद ही आप पावर को जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, तो बेस बराबर करें। इस एट को आप लिख सकते हैं टू की power three one point three, चार को आप लिख सकते हैं दो का स्क्वायर इंटू आएगा पॉइंट सिक्स, सोलह को आप लिख सकते हैं दो की पावर चार इंटू पॉइंट टू, और क्वेश्चन मार्क की जगह आप लिख सकते हैं एक्स। इनकी गुना करेंगे, दो की पावर हो गया थ्री पॉइंट नाइन प्लस गुना करेंगे वन पॉइंट टू प्लस इनकी मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट एट बराबर हो जाएगा टू की पावर एक्स। अगर हमारा बेस बराबर है आप हटा दो और इनको प्लस करेंगे, ये हमारा बनेगा टू की पावर फाइव पॉइंट नाइन बराबर टू की पावर एक्स। अगर आधार बराबर है तो पावर बराबर होंगी, तो x बराबर आएगा आपका फाइव पॉइंट नाइन। तो x की वैल्यू आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं, जो कि हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर सी। एक हज़ार की जो पावर है वो बारह है और टेन की पावर आपकी तीस है। देखिए ऊपर आपका एक हज़ार बेस है, नीचे आपका टेन बेस है। तो पहला जो काम हमारे पास है इस बेस को बराबर किया जाए। अब एक हज़ार को आप लिख सकते हैं टेन की पावर क्यूब इंटू बारह, और नीचे आएगा टेन की पावर तीस। ब्रैकेट का मतलब गुना करेंगे, टेन की पावर हो गया छत्तीस और नीचे से ऊपर जाएगा माइनस में, तो टेन की पावर हमारा बनेगा सिक्स, जो कि ऑप्शन नंबर आप कर लें टेन की पावर सिक्स। अब टेन की पावर सिक्स, देखिए ऑप्शन में टेन की पावर सिक्स है नहीं, तो अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो ये टेन की पावर थ्री इंटू टू, तो ये जो ऑप्शन है हमारा उसको आप टेन की पावर सिक्स लिख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर मिलेगा आपको ऑप्शन नंबर ए। यदि दो की पावर x बराबर तीन की पावर y बराबर छः की पावर है माइनस जेड। अब हमारे पास देखिए दो संख्या यहाँ पे गिवन है, टू थ्री और सिक्स, तो हमें टू थ्री से सिक्स बनाना है, तो टू गुना थ्री is equal to करते हैं सिक्स, सिक्स को आप लिख सकते हैं two into three is equal to six. सबसे पहले इनमें रिलेशन आपको निकालना पड़ेगा टू थ्री सिक्स में, तो जो कि क्वेश्चन में आपको गिवन होगा, और इसमें आपको सिक्स को आप बना सकते हैं टू गुना थ्री is equal to six. अगर पावर बराबर होती है, जैसे कि दो की पावर x है और हम इन सारी पावर को k के बराबर मान लेते हैं, k एक कांस्टेंट है, किसी भी संख्या के बराबर आप मान लें, तो दो की पावर x बराबर k हो जाएगा और दो का मान अगर हमें चाहिए तो k की पावर वन बाई एक्स हो जाएगा। इस पावर को यदि आप दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो ये वन अपॉन एक्स में आएगा निकल के, तो टू की जगह आप लिख सकते हैं k की power one by x, three की जगह सेम आप लिख सकते हैं k की पावर वन अपॉन वाई, और सिक्स की जगह आप लिख सकते हैं k की power minus one upon z. Same way में हम आपने एक टू का मान फाइंड कर लिया, थ्री का और सिक्स का। अब देखिए आपका बेस बराबर है, बेस बराबर है तो ये पावर प्लस हो जाएंगे। k की पावर आप लिख सकते हैं एक बटा एक्स प्लस एक बटे वाई बराबर आ जाएगा k की power minus one upon z. अगर हमारा बेस बराबर है तो पावर बराबर हो जाएंगे, और ये माइनस का वन अपॉन जेड जब इस तरफ आएगा तो ये बराबर हो जाएगा जीरो के। One upon x plus one upon y plus one upon z is equal to आएगा जीरो, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर ए में बनेगा। तो जो भी पावर है सबसे पहले इनको आप किसी कांस्टेंट के बराबर रखें। टू की वैल्यू फाइंड करनी है वन अपॉन एक्स, तो रिलेशन इनमें निकालना है आपको टू गुना three is equal to six, two का मान वन अपॉन एक्स, थ्री का मान वन अपॉन वाई और सिक्स का मान आएगा माइनस वन अपॉन जेड। जब हमारा बेस बराबर है तो आप पावर को जोड़ प्लस करेंगे और बराबर माइनस वन अपॉन जेड, तो one upon x plus one upon y और माइनस का एक बटे जेड जब दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस होगा और बराबर में जीरो। टू की power x minus one plus two की power x plus one is equal to three twenty. X का मान फाइंड करने को बोल रहा है कि x का मान कितना होगा। तो सबसे पहले आप इसको अलग अलग करेंगे, दो की पावर x गुना दो की पावर माइनस वन, क्योंकि गुना में देखिए पावर जुड़ेंगी तो आप इसकी जगह ये भी लिख सकते हैं। सेम वे में आप टू की पावर x अलग करेंगे और टू की पावर वन आपको अलग करना है, बराबर थ्री ट्वेंटी।
अब दोनों तरफ देखिए टू की पावर x common है, कॉमन ले लें तो टू की पावर माइनस वन बचेगा, यदि पावर माइनस में तो नीचे वन अपॉन करके प्लस में लिखेंगे, आगे टू मिलेगा आपको बराबर तीन सौ बीस। टू की पावर x ये हो गया आपका पाँच बटे दो बराबर तीन सौ बीस। पाँच से डिवाइड कराएंगे चौंसठ बार और चौंसठ का डबल आएगा एक सौ अट्ठाईस। टू की पावर x बराबर एक सौ अट्ठाईस है और एक सौ अट्ठाईस को आप लिख सकते हैं दो की पावर सात, दो की पावर सात। अगर हमारा बेस बराबर होता है तो हमारा जो आधार है वो हमेशा बराबर होगा, तो इस क्वेश्चन में x की वैल्यू आएगी सेवन। अगर इस क्वेश्चन का आपको डायरेक्ट तरीका करना है तो आप डायरेक्ट ऑप्शन में सात पुट कर सकते हैं यहाँ पे, और x की वैल्यूज जब आप सात पुट करेंगे तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका तीन सौ बीस आएगा। तो x का मान आएगा आपका तीन सौ बीस यानी अर्थात सात। नेक्स्ट, टू की power x plus four minus two की power x plus two is equal to three. बोला जा रहा है इस क्वेश्चन में x का मान कितना है। सबसे पहले आप इनको अलग अलग करेंगे, टू की पावर x into two की पावर फोर, टू की पावर x into two की power two is equal to three. तो सबसे पहले आप इसमें से कॉमन ले सकते हैं और इस क्वेश्चन में देखिए कॉमन आएगा टू की पावर x, ये बनेगा आपका सोलह माइनस बनेगा चार और बराबर में आएगा थ्री। तो टू की पावर x गुना आगे निकलेगा आपका बारह बराबर तीन। अब ये बारह इसके नीचे आएगा, टू की पावर x बराबर तीन बटे बारह, एक बटा चार। टू की पावर x बराबर चार को आप लिख सकते हैं दो का स्क्वायर और ये नीचे से ऊपर जाएगा माइनस में। अगर हमारा बेस बराबर होता है तो जो आप, अगर आपका बेस बराबर है तो पावर हमेशा बराबर होती है, x बराबर आएगा माइनस का टू। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number A, a upon b की पावर x minus one बराबर b upon ए की पावर x minus three आपको गिवन है। सबसे पहला काम हमारा क्वेश्चन में होना चाहिए कि जो आपका बेस है उसको बराबर करें, और बराबर करने का तरीका है या तो आप एक तरफ उल्टा करेंगे या तो आप इस तरफ उल्टा करें या इस तरफ उल्टा करें। a upon B की जो पावर है वो x minus one है बराबर, अगर आपको इसको a upon B करना है, क्योंकि हमारा काम है क्वेश्चन में कि बेस को बराबर करना, जब आप इसको उल्टा करेंगे a upon B तो हमारे जो चिन्ह होते हैं जो प्लस वाला है वो माइनस वाला करना है और जो माइनस होता है उसको प्लस कर देना है। जब भी आप बेस को उल्टा करेंगे तो जो चिन्ह ऊपर होते हैं वो आपको अपोजिट कर देने हैं। तो ये प्लस का एक्स है, माइनस का एक्स करना है और जो माइनस वाला है वो उसे प्लस करना है। हमारा जो बेस बराबर है उसको आप हटा सकते हैं, जब आपका बेस बराबर है हटा दो, पावर हमेशा बराबर होंगे। X minus one is equal to होगा माइनस एक्स प्लस थ्री। अब ये माइनस का एक्स इस तरफ आएगा प्लस में आएगा टू एक्स बराबर फोर, तो x बराबर आएगा हमारा टू, जो कि ऑप्शन नंबर है सी में।
नेक्स्ट, टू की power two x minus one बराबर वन अपॉन एट की पावर एक्स माइनस थ्री। पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि एक्स की वैल्यू कितनी है। टू की power two x minus one, eight को आप लिख सकते हैं वन अपॉन टू की power three into x minus three. Two की power two x minus one, क्योंकि हमारा काम है बेस बराबर करना, ऊपर टू है तो ये वाला जो नीचे टू है इसको भी आपको ऊपर लेके जाना है। जब ये नीचे से ऊपर जाएगा तो ये आपको मैंने बोला था चिन्ह बदल देना, यानी माइनस लगा दो यहाँ पे, बाकी सारा सेम हो जाएगा। जो भी चिन्ह अगर प्लस है तो आप माइनस लगा दो, माइनस है तो आप प्लस लगा दो, तो फिर आपके जो सारे चिन्ह वो उल्टे हो जाएंगे। टू की power two x minus one is equal to, इसको आप लिखेंगे टू की पावर माइनस का तीन एक्स प्लस का नौ, माइनस का तीन एक्स और ये हो जाएगा प्लस का नौ। अगर हमारा बेस बराबर है, बेस को आप हटा दें, पावर बराबर होनी चाहिए। Two x minus one is equal to minus three x plus nine होगा और माइनस का थ्री एक्स इधर आके प्लस हो जाएगा फाइव एक्स और ये इधर आके प्लस हो जाएगा टेन, तो एक्स बराबर हमारा आएगा टू, जो कि हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी में। नेक्स्ट, बेस देखिए चौसठ चार आठ, सबसे पहले इसको बराबर करें, चौसठ को लिखेंगे दो की पावर छः into two x minus five बराबर चार को आप लिखेंगे दो की पावर दो, आठ को आप लिखेंगे दो की पावर तीन इंटू एक्स माइनस चार। सबसे पहले जो बेस है उसको बराबर करें, दो की पावर छः, इसको दो का स्क्वायर लिख सकते हैं, इसको टू की पावर आप तीन लिख सकते हैं। हमारा जो बेस है वो बराबर हो गया। बेस बराबर होने के बाद दो की पावर छः की आप मल्टीप्लाई करेंगे बारह एक्स और छः पंजे तीस बराबर टू की पावर टू प्लस तीन की मल्टीप्लाई करेंगे तीन एक्स माइनस बनेगा बारह, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये प्लस का तीन एक्स इधर आके माइनस में हो जाएगा नौ एक्स बराबर माइनस का तीस इधर आके प्लस हो जाएगा अठारह बनेगा, तो एक्स बराबर आएगा टू। इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए। ये जो टाइप आप सीख रहे हैं और पूरी जो घातांक करनी है वो हमेशा बेस पे डिपेंड होती है कि जब आपको बेस एग्जाम में अलग अलग गिवन हो तो सबसे पहले आपको जो बेस होता है वो अपना बराबर करना होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए इसका अगर आप बेस देखेंगे नौ बटे चार, नौ बटे चार को आप लिखेंगे तीन बटे दो का स्क्वायर और बाहर टू एक्स है ही। आठ बटे सत्ताईस को आप लिखेंगे दो बटा तीन इंटू थ्री और बाहर लिखा हुआ है एक्स माइनस वन और बराबर में आ गया दो बटा तीन और इसके ऊपर कोई भी पावर नहीं, आप वन मान सकते हैं। दो बटा तीन, क्योंकि दो बटा तीन, तीन बटा दो और दो बटा तीन। सबसे पहले जो बेस है और देखने में आपको जो एक जैसा लग रहा है आप उस बेस को समान करेंगे। अब आपको ये देखना है कि इसका जो बेस है क्या वो सेम है दो बटे तीन, दो बटे तीन, परंतु इधर उल्टा है, तो आपको ये वाला जो बेस है वो उल्टा करना पड़ेगा। जब आप इसे अपोजिट करेंगे तो आपका जो बेस है वो बिल्कुल सेम हो जाएगा। तो इस बेस को आप उल्टा करेंगे, जब आप उल्टा करेंगे तो ये प्लस वाला था, ये माइनस वाला हो जाएगा, माइनस का दो एक्स प्लस, ये पावर प्लस हो जाएंगे तीन एक्स माइनस का तीन। भाई आप इसे उल्टा करेंगे माइनस का दो एक्स, फिर ये जुड़ जाएंगे सारे, सेम होने पे जुड़ जाएंगे, बराबर में आ जाएगा आपका दो बटे तीन की पावर वन। अब हमारा बेस बराबर है, बेस को आप हटा दें तो पावर बराबर होंगे, ये बनेगा एक्स माइनस तीन बराबर एक, तो एक्स बराबर आ जाएगा आपका फोर, जो कि हमारा सही आंसर ऑप्शन नंबर डी में। नेक्स्ट, चौंसठ एक्स की तीन अपॉन सत्ताईस ए की पावर माइनस तीन और पूरा जो ब्रैकेट क्लोज है उसके बाद बाहर लिखा हुआ है माइनस का दो बटा तीन। इसको देखें, चौंसठ एक्स की पावर क्यूब सत्ताईस, अब ए की पावर नीचे माइनस तीन है, माइनस तीन नीचे से ऊपर जाएगी तो प्लस हो जाएगी, ये माइनस तीन जब नीचे से ऊपर जाएगी तो प्लस हो जाएगी और पूरे के ऊपर लिखा हुआ है माइनस का दो बटा तीन। अब सबसे पहला जो काम होता है हमारा, जितने भी माइनस है उन्हें कोशिश किया करें कि आप ये माइनस सबसे पहले हटें और वो भी पावर वाले। यदि पावर में माइनस है आप इसको उल्टा करेंगे, सत्ताईस अपॉन चौसठ एक्स की तीन ए की क्यूब और ये नेगेटिव आपका खत्म दो बटा तीन। अब देखिए ये जो दो बटा तीन है वो सभी संख्याओं के ऊपर है, तो आप इस दो बटे तीन को जितनी भी संख्या ब्रैकेट के अंदर उन सभी के ऊपर आपको लगाना है। सत्ताईस को आप लिख सकते हैं तीन की पावर तीन इंटू दो बटा तीन, नीचे चौसठ को आप लिख सकते हैं चार की पावर तीन इंटू दो बटा तीन, एक्स की पावर तीन लिखेंगे और दो बटा तीन, ए की पावर तीन लिखेंगे दो बटा तीन, ये लिखें। देखिए तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, तीन से तीन और इससे ये और इससे तीन का स्क्वायर नौ बनेगा, चार का स्क्वायर सोलह बनेगा, एक्स स्क्वायर बनेगा और आगे ए स्क्वायर बनेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा नौ बटे सोलह x square into a square, option number C. बत्तीस बटे दो सौ तैतालीस और माइनस चार बटे पाँच है। पावर में जो नेगेटिव है उस नेगेटिव को आपको हटाना है और नेगेटिव हटाने का तरीका होता है जो बेस है उसको आप उल्टा करेंगे। इसको उल्टा करें, दो सौ तैतालीस नीचे आएगा बत्तीस और ये नेगेटिव आपका खत्म, चार बटे पाँच। पावर में जो माइनस है उसे हटाने का तरीका होता है कि आपका जो बेस है आप उसको उल्टा करेंगे और आपका माइनस खत्म। अब ये चार बटे पाँच देखिए सभी के ऊपर है। दो सौ तैंतालीस को आप लिख सकते हैं तीन की पावर पाँच इंटू चार बटे पाँच। बत्तीस को आप लिख सकते हैं दो की पावर पाँच इंटू चार बटे पाँच। पाँच से पाँच कैंसिल, पाँच से पाँच कैंसिल, ये आएगा इक्यासी और दो की चार बार सोलह। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर निकलेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, इक्यासी बटे सोलह। अंडर रूट तीन की power n is equal to eighty one बोला जा रहा है इस क्वेश्चन में कि n बराबर किसके होगा। अंडर रूट थ्री की पावर n, इक्यासी को आप लिख सकते हैं तीन की पावर में, तीन की पावर लिखेंगे तीन की पावर चार। अंडर रूट हटाने का तरीका होता है दोनों तरफ आपको स्क्वायर करना है और देखिए हमेशा स्क्वायर से अंडर रूट हट जाता है, तीन की पावर n बचेगा बराबर ये बचेगा आपका तीन की पावर आठ। अगर हमारा बेस बराबर है तो पावर बराबर हो जाएंगे, तो इस क्वेश्चन में n equal to होगा हमारा एट। तो इस क्वेश्चन में n बराबर एट बनेगा। यदि m और n ऐसे दो धन पूर्णांक है कि m की पावर n बराबर पच्चीस है, n की पावर m का मान आपसे पूछा जा रहा है। M की पावर n बराबर पच्चीस है तो m बराबर अगर आप पच्चीस को लिख सकते हैं, m की पावर n बराबर पच्चीस है तो m की पावर n बराबर लिख सकते हैं पाँच की पावर दो। पच्चीस को आप लिख सकते हैं पाँच की पावर दो। अगर आप दोनों तरफ कंपेयर कराएंगे तो हमारे पास m बराबर आएगा पाँच और n बराबर आएगा दो, क्योंकि हमें ये कंपेयर कराना पड़ेगा, आगे आपको n की पावर m का मान निकालना है। यदि हम दोनों तरफ कंपेयर कराएंगे तो m बराबर पाँच और n बराबर दो, n का मान दो और दो की पावर पाँच, दो की पावर पाँच होता है बत्तीस, जो कि ऑप्शन नंबर डी है। नेक्स्ट, तीन की पावर m square upon तीन की पावर आएगा आपका, ब्रैकेट में गुना करेंगे टू एम, और इस और इस पूरे का जो बेस है वो वन बाई एम है, और इक्यासी को आप लिख सकते हैं तीन की पावर चार। सबसे पहले जो बेस है उसको बराबर किया जाए, ये नेगेटिव है, नीचे से जब ऊपर जाएगा तो माइनस में आएगा, तीन की पावर एम स्क्वायर और नीचे से ऊपर जाएगा माइनस का टू एम बराबर आएगा तीन की पावर चार, और इसके ऊपर पूरी पूरे जो पावर है वो वन बाई एम है, क्योंकि बेस की जो पावर है पूरी वो वन बाई एम है। ऊपर से देखिए एम कॉमन आएगा, बचेगा m minus two और पूरे के जो बेस है बेस के ऊपर वन अपॉन एम है, बराबर तीन की पावर आपका चार बनेगा। m से देखिए m खत्म, अगर आपका बेस बराबर है तो पावर बराबर होंगी m minus two equal to four. M का मान अगर हमें निकालना है तो m बराबर हो जाएगा आपका सिक्स, जो कि ऑप्शन नंबर है हमारा डी। एम स्क्वायर अपॉन तीन की पावर देखिए टू एम, नीचे से ये ऊपर जाएगा तो माइनस में आएगा, m square minus two m पूरे के ऊपर वन अपॉन एम है, इसमें से देखिए m common आएगा तो m minus two बचेगा, वन बाई एम, एम से m cancel. अगर आपका बेस बराबर है तो पावर हमेशा बराबर होती है। और आज की जो वीडियो मैंने आपको कराई है इसमें आपको बेस बराबर करना पड़ता है। स्टार्टिंग में मैंने आपको तीन या चार रूल लिखे हैं, उन नियम को आप अच्छे तरीके से करें। वीडियो आपको पसंद आई आप उसको लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.